नमस्कार, NewsDrum LIVE में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूँ नीरज शर्मा। 2024 के चुनाव के लिए, आम चुनाव के लिए सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ने तैयारियाँ बहुत तेजी से शुरू कर दी है। उसमें आ, कल इंडिया अलायंस की बैठक देखने को हमें मिली और ये उनकी चौथी मीटिंग थी। मुद्दा ये था कि सीट शेयरिंग पे किस तरीके से बात की जाए। अ, थोड़ा सा मुद्दा भटका, लेकिन क्या-क्या हुआ इन्हीं सब चीजों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे वरिष्ठ सहयोगी और राजनीतिक विशेषज्ञ शेखर अय्यर जी और औरंगजेब नक्शबंदी। औरंगजेब भाई के पास चलते हैं। सबसे पहले औरंगजेब भाई, कल की मीटिंग से आपके सूत्रों ने क्या ऐसी खबरें दी जो शायद अभी मीडिया में नहीं आई?
नहीं देखिए, बहुत बड़े यही था कि जब तृणमूल की तरफ से डेरेक ओब्रायन बोल रहे थे तो सोनिया जी ने इंसिस्ट किया ममता बनर्जी को कि आप बोल लें। तो उन्होंने कहा कि मैंने नहीं, मैंने ये सोच के था, माना था कि मैं बा, आज बात नहीं करूँगी क्योंकि डेरेक ओब्रायन बात कर रहे हैं, लेकिन चूँकि सोनिया जी बोल रहे हैं मैं उनका रिस्पेक्ट करती हूँ इसलिए मैं बोलूँगी। तो उन्होंने जैसे बोला, उन्होंने एक वाक्य में कि मेरे, मेरे सोच के मुताबिक खड़गे जी को प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट बनना चाहिए, होना चाहिए इंडिया। तो ये थोड़ा सा स्टनिंग सा था। इसका एक बैकग्राउंड मैं आपको देता हूँ। ये तीन महीने से अरविंद केजरीवाल इस पे लगे हुए हैं। काफी रिसर्च करके मेरे जो सूत्रों ने हमें दे दिया है इंफॉर्मेशन के लगे रहे थे, और उन्होंने ये यहाँ तक पता किया कि जो खड़गे जी की कास्ट है वो अंबेडकर की जी, उनके भी सेम कास्ट से है, अंबेडकर जी महार कास्ट से हैं तो सेम का।
जी।
हालाँकि अब खड़गे जी जो है बुद्धिज्म फॉलो करते हैं, लेकिन केजरीवाल का ये उसका ये था अपने रिसर्च का कि ये सेम कास्ट से दोनों बिलोंग करते हैं, तो एक आइडियल कैंडिडेट होंगे। <clears throat> और जिस तरह से एक संदेश जाएगा दलित्स में कि भारत के पहले दलित प्रधानमंत्री बन जाएँगे अगर चुनाव जीतेंगे तो, तो ये एक अच्छा मैसेज आएगा। तो पहले क्या हुआ, जब केजरीवाल ममता बनर्जी के पास चले गए तो ममता बनर्जी ने मना कर दिया, क्योंकि वहाँ पे अभिषेक बनर्जी ने बहुत स्ट्रांगली बोला कि नहीं, हमें कांग्रेस का ये किसी कैंडिडेट को नहीं ये करना चाहिए, कि कांग्रेस तो हमेशा अपने आप को अपना ये मानते हैं, बिग ब्रदर उनका एटीट्यूड रहता है, तो हम नहीं ये करेंगे। तो उन्होंने मना कर दिया था। तो अरविंद केजरीवाल वापस चले आए, और कल जब ममता बनर्जी अनाउंस कर दी तो सबसे ज्यादा शॉक अरविंद केजरीवाल ही थे, क्योंकि उन, वो उनको उम्मीद नहीं थी कि ये होगा। तो उन्होंने बाद में एंडोर्स तो कर लिया उन्होंने, क्योंकि उनका ही ये मशवरा था ममता बनर्जी को। तो बाद में हमने ये भी देखा कि कैसे, देखिए नीतीश कुमार जो आजकल मेरे, हमने पहले भी चर्चा एक नीतीश कुमार जी पे की, आई एम मतलब मैं अब सर्टन हूँ कि ही हैज लॉस्ट इट। उनका थोड़ा सा जो है ना मानसिक संतुलन बिगड़ गया है। वो ऐसे कि अगर डीएमके वाले ये पूछ रहे थे, स्टालिन ये पूछ रहे थे कि मुझे हिंदी में अनुवाद करे तो कोई गलत बात नहीं कि हम ये अज्यूम करके कि हमें सारी लैंग्वेजेस आ जाए, ये कोई, ये मतलब इसमें कोई ये नहीं था। तो मनोज झा पे बरस पड़े नीतीश कुमार, ठीक है, बट ये अननेसेसरी था। दरअसल दर्द वही हुआ कि उन्होंने उनको नहीं किया, कोई कन्वीनर नहीं बनाया, कुछ फेस नहीं बनाया, जो वो उम्मीद करते हैं कि उनको फेस बनाया जाए, उनको कन्वीनर बनाया जाए, उनके पास ये रहा जाए। तो ये खड़गे का नाम उनके लिए भी शौक सा हो आ गया था, बहुत शॉकिंग हुआ। तो इसलिए वहां पे वो चले गए। उसके बाद लालू भी चले गए, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं रहे। लेकिन जैसे शेखर जी पहले कह रहे थे कि एक बहुत बड़ी बात ये रही कि प्राइम मिनिस्टर कम से कम उस पर चर्चा स्टार्ट हुई। पहले हम तीन, ये चौथी मीटिंग थी, तीन मीटिंग में ऐसी कोई चर्चा नहीं उठी। कल ये भी तय किया गया कि 31 दिसंबर, दिसंबर तक जब जो अलाइज ने बोला कि हमें सीट शेयरिंग पे आप अपना बता दीजिए, और थोड़ा सा हमने देखा कि कांग्रेस थोड़ा उसमें जल्दी, आज उन्होंने काफी स्टेट यूनिट्स को जहां जहां जैसे पंजाब में, वेस्ट बंगाल में, उनसे उनको तलब किया है दिल्ली कि वो चले, और वो 31 दिसंबर की डेडलाइन काफी सीरियसली ले रहे हैं। तो मेन दो टेक अवेज जो है, ईवीएम पे भी रेजोल्यूशन लाए वो कि ईवीएम को जो है वीवीपैट वो उसका वो कर ले, वो जो बात चली आ रही है कि ईवीएम का थोड़ा सा उस पर भरोसा नहीं रहा है। लेकिन मेन एक जो दो टेक अवेज हैं, एक तो सीट शेयरिंग पे कि उस पर बहुत ज्यादा जल्दी कर लीजिए, क्योंकि ऑलरेडी तीन महीने वेस्ट किया कांग्रेस ने इलेक्शन पे, और उस दौरान कोई कम्युनिकेशन नहीं रहा कांग्रेस और दूसरे इस इंडिया ब्लॉक के दूसरे कॉन्स्टिट्यूएंट्स में, काफी पूरा ये कम्युनिकेशन ये फेल था। अब रिवाइव हो गया तो अब जल्दी है क्योंकि चुनाव सर पे आए हैं। तो मेन टेक अवेज ये दो थे आ, मेरे हिसाब से नीरज।
शेखर जी, कुछ एक डिस्कशन आया पीएम पोजीशन के लिए, लेकिन प्रॉब्लम यही है कि वही डिस्कशन आ गया जिसको सब अवॉइड करना चाहते थे। बहरहाल कौन कौन है अभी पीएम की रेस में, जो समझ में आता है कल की मीटिंग के बाद, नीतीश, लालू ये सब लोग तो नहीं है। खास करके कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो शायद अभी भी लग रहा है कि खड़गे एक आइडियल कैंडिडेट हो सकते हैं। अगर खड़गे को किसी तरीके से प्रोजेक्ट कर दिया जाता है, इस पे एक सहमति बन जाती है, तो क्या वो मोदी के लिए एक टक्कर वाले कैंडिडेट हो सकते हैं?
नहीं, डेफिनेटली नैरेटिव एक बन सकता है कि भाई विपक्ष ने एक दलित कैंडिडेट दिया है और वो खड़गे जी है, अनुभव ये है, और पहली बार किसी ने किसी फॉर्मुले फॉर्मेशन ने एक दलित नेता को प्रोजेक्ट किया है करके एक नैरेटिव बन सकता है। लेकिन कितना सक्षम होंगे मोदी जी के आ, जो लेड एनडीए को किस तरह मुकाबला कर पाएँगे वो दूसरी बात है। लेकिन नीरज जी मुझे वही गाना याद आ रहा है कि दिल है कहाँ दर्द कहाँ। देखिए ममता का प्रॉब्लम पीएम कैंडिडेट नहीं है। जब वो कहती है कि अलायंस देर हो गया ये हो गया जल्दी बताइए कांग्रेस डिले कर रही है। वैसे ये बात उद्धव ठाकरे ने भी रखी है। मेरी जो जानकारी है उद्धव ठाकरे ने भी कहा भाई हम सब कुछ वहाँ फॉर्मलाइज हो गया आप कांग्रेस की तरफ़ से जो फाइनल गो हेड नहीं आया। अच्छा और स्टालिन और देखिए स्टालिन की तरफ़ से तो बड़ा मामला क्लियर है कि जहाँ रीजनल पार्टी डोमिनेट करते हैं आप हमारे पर छोड़ दीजिए हम स्टेट यूनिट से बात करेंगे स्टेट यूनिट से जो होगा। अगर स्टेट यूनिट और रीजनल पार्टी के साथ कुछ अग्रीमेंट नहीं हो पा रहा है तो फिर जाके राष्ट्रीय लेवल पर एक्सेप्ट होंगे। वो एक पोजीशन है। ना अब सवाल आ रहा है कि ममता का क्या प्रॉब्लम? ममता बड़ी क्लियर करना चाह रही है, भाई कांग्रेस हमें बता दे कि आपका जो अलायंस अभी चल रहा है लेफ़्ट के साथ, वो अलायंस नहीं रहेगा, क्योंकि ममता नहीं चाहती डायरेक्टली लेफ़्ट से अलायंस हो या इनडायरेक्टली भी हो। अच्छा वो कांग्रेस के लिए एक प्रकार से कांग्रेस सोचनी पड़ रही है। तो इसलिए कांग्रेस, क्योंकि लोकल कांग्रेस जो है, वो पश्चिम बंगाल के जो कांग्रेस नेता है, वो इतने इच्छा नहीं है उनमें कि ममता जी के साथ कोई अलायंस करे दो सीट के लिए या तीन सीट के लिए। उनको लग रहा है कि भाई एक अलायंस जो हमारे वामपंथी के साथ बन चुका है, कैडर लेवल पे भी एडजस्टमेंट हो गया, उसको आगे बढ़ाए। अच्छा वो अगर आगे बढ़ता है तो ममता एक्सेप्ट नहीं करेगी उस मामले को, इसलिए ममता प्रेशर डाल रही है। अच्छा यहाँ पर क्या है कि महाराष्ट्र में प्रकाश अंबेडकर को जो पार्टी है उसको उद्धव ठाकरे ले आना चाहते हैं अब ये महाविकास अघाड़ी में, उस पर शरद पवार का भी कोई इतराज नहीं है, लेकिन कांग्रेस थोड़ा सोच रही है भाई ये क्या है, इसको कितना सीट देना है। अब अभी इतना भी बात आ गई है भाई वो उद्धव ठाकरे अपने कोटा से दे देंगे, जो शिवसेना के जो कोटा होगा उसको उसमें अकोमोडेट कर लेंगे, तो निटी ग्रिटी पर सब सारे सवाल आ रहे हैं। लेकिन यही बात है बार बार कि ममता के लिए कुछ कंडीशंस हैं, भाई आप लेफ्ट के साथ मैं अलायंस नहीं कर पाऊँगा। चुनाव के बाद ठीक है, बीजेपी के विरोध करने के लिए एक वो है, लेकिन चुनाव की जब चुनाव चल रहा है उसमें उनके लिए लेफ्ट का कॉम्प्रोमाइज करना प्रॉब्लम है। वैसे ही वामपंथी को भी एक प्रॉब्लम है। देखिए कल जैसे हो रहा था, मीनाक्षी भट्टाचार्य करके एक सीपीएम कैंडिडेट है जो ममता के खिलाफ खड़ी हुई थी आपके नंदीग्राम में, शुभेंदु अधिकारी और नंदीग्राम में खड़ी हुई थी, जिसमें शुभेंदु अधिकारी जीते थे, मैं कह रहा हूं कि विधानसभा चुनाव, और ममता हार गई थी। वो कल उसने भी वामपंथी की तरफ से भी बोला है कि भाई नहीं, हम ममता के पार्टी के साथ we can not have agreement with party of murderers, यानी जो वायलेंस वहां हो रहा है उसको जिक्र करके नहीं हम अपोज कर रहे थे। तो अभी क्या है, the devil is in details.
देखिए, हर राज्य की जब बात की जाए अच्छा तमिलनाडु में क्या प्रॉब्लम है? कांग्रेस, जो तमिलनाडु के कांग्रेस है, वो कह रहे हैं भाई आठ दस सीट देंगे, फिर हमें और ज़्यादा चाहिए, हमें पंद्रह चाहिए। अब डीएमके वाले वहाँ कह रहे हैं भाई आपकी हैसियत क्या है कि आप पंद्रह मांग रहे हो, आपको ज़्यादा सीट दे देंगे तो वहाँ पे एडीएमके जीत जाएगा तो हमारे लिए नुकसान होगा। तो ये सारे जो देखिए, ये जो टाइप समय सीमा के अंदर और दूसरी हाँ केरला हाँ केरला भी पिनराई पिनराई कह रहे हैं बीस से बीस मुझे इस बार लेना है, पिछले बार एक भी नहीं मिला था वामपंथी को।
शेखर जी, ऐसे ही केरला है।
अब उस बीस में राहुल जी का वायनाड भी उसी में है और इस बार पिनराई विजयन सोचेगा क्योंकि उसको भी पार्टी के अंदर प्रेशर है कि वो वायनाड अगर वापस ले लेता है, सीपीएम के जीत जाती है तो उसको भी लगेगा भाई उनके लिए भी थोड़ा प्रॉब्लम, क्योंकि पार्टी के अंदर बार बार अब सीपीएम के अंदर भी पिनराई की विजय की विद्रोह हो रहा है कि ये वामपंथी लाइन से आगे हट के दूसरे लाइन पे जा रहे हैं, भ्रष्टाचार बढ़ गया है, अपने लोग सर हर जगह हैं, इनकी दामादी भी मंत्री है, तो वहाँ भी एक अलग प्रकार से बॉल बन रहा है जहाँ वो भी चाहेंगे भाई हम ज़्यादा सीटें जीते। तो ये जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स आ रहे हैं अलायंस में, अच्छा ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात कल हुई है, ममता भी कह रही है, बाकी सब क्या कह रहे हैं भाई आप ये रीजनल पार्टीज आप हमें पास छोड़ दीजिए, आपको जो 300 सीट है बीजेपी से डायरेक्ट मुकाबला उस पर कॉन्सेंट्रेट कीजिए, आप हमें और कुछ बताना नहीं है, आप उसी पर फोकस कीजिए, उसमें जितना जीत। वर्चुअली वो भी चैलेंज है। देखिए कांग्रेस के लिए सेंटर स्टेज में आना वही बात है कि उत्तर भारत में ज्यादातर जो डायरेक्ट फाइट है, 300 सीटें है जहाँ पे कम से कम 200 सीटें उनमें ऐसी सीटें जहाँ पे जो मार्जिन बहुत कम मार्जिन में जो कांग्रेस हारी है, तो उसी पर फोकस कीजिए। तो देखिए ये जो प्रेशर जो बिल्टअप हो रहा है जो अलायंस के अंदर और अलायंस के सामने, एक है समय, समय बहुत कम है, और दूसरी बात कैंडिडेट फाइनलाइज करना, और आप हर होस्ट कॉन्स्टिट्यूंसी में, क्योंकि ओरिजिनल फॉर्मूला जो सोनिया का था दो सौ, दो हजार सोलह की बात कर रहा हूं, जब ममता मिली थी सोनिया से, तब सोनिया ने कहा था ममता को, देखिए आगे जाके हमें ऐसा एक फॉर्मूला लाना चाहिए कम से कम 400 450 में, actually it's originally Sonia formula कि हम एक वन टू वन होनी चाहिए। तब ममता ने उस समय सोनिया को कहा था, मुझे याद है क्योंकि मेरे तृणमूल सोर्सेस से मुझे बड़ा डिटेल्स मिला था, तब ममता ने कहा था नहीं देखिए कांग्रेस कमजोर हो गया, बस ये हमारे पास छोड़ दीजिए, रीजनल पार्टीज करेंगे, आप पीछे से ये कीजिए, धक्का दीजिए। सोनिया ने कहा भाई Congress how will it abdicate its role, हम कैसे, हम तो मेन ऑपोजिशन है, ठीक है हम कमजोर है। फिर जाके क्या हुआ, आते ये 16 जो मीटिंग हुआ सोनिया और ममता, उसके बाद ममता सोनिया मिली नहीं क्योंकि ममता बड़ी अपसेट थी। उसके बाद आपने देखा है कोशिश हुई केसीआर ममता ये लोग एक नॉन कांग्रेस फॉर्मेशन बनाएँगे और बीजेपी को मुकाबला करेंगे और कांग्रेस को किसी तरह कंपल करके हमें सपोर्ट करेंगे, सपोर्ट करने के लिए ये करेंगे, एक सिचुएशन करेंगे, लेकिन वो हुआ नहीं। आप आज केसीआर की हालत देखिए, तो फिर बात वही आती है, कांग्रेस की भूमिका इंपॉर्टेंट है और कांग्रेस की भूमिका पर निर्भर करेगा क्या विकल्प बन सकता है। अगर कांग्रेस अच्छी परफॉर्म कर सकती है, ये नॉर्दर्न स्टेट्स में ये जो 300 सीट में बात कर रहा हूँ, क्योंकि ये अगर हो जाए तब जाके you know the things can change, लेकिन वो बड़ा चैलेंजिंग लग रहा है आज की तारीख में।
जी औरंगजेब भाई, वो ट्रस्ट कहाँ से लेकर के आओगे अगर आपके पास मोदी वर्सेस हु में क्वेश्चन मार्क लगा रहेगा?
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। देखिए, अब जो वोटर्स हैं वो भी जानना चाहेंगे कि अगर मोदी नहीं तो कौन, किसको हम वोट करें। देखिए ये ये सवाल जूझ रहा है। 2014 में भी मोदी वर्सेस हु था, 19 में भी। आप 24 में ये गलती करोगे तो आप चुनाव लड़ने से पहले ही हार जाओगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। आपको एक कैंडिडेट डिक्लेयर करना पड़ेगा, अनाउंस करना पड़ेगा। और हमने ये देखा, देखिए बड़े तरीके से कल एक चीज हो, हो, हो गई वहां मीटिंग में कि राहुल गांधी को एकदम उन्होंने अलग कर दिया इस चीज से। जो कांग्रेस के नेता आप आप देखोगे जब से भारत जोड़ो यात्रा हुई, ये ट्रैक्शन मिलने लगा कांग्रेस को थोड़ा सा, उसमें काफी लोग ये कह रहे हैं कि वो प्रधानमंत्री कैंडिडेट है, वो जी हाँ भावी प्रधानमंत्री है, फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर है, वो सब वो बातें कर रहे हैं।
बिल्कुल फ्रंट फुट पर खेल रहे थे अभी।
लेकिन आप देखिए कल बहुत ही तरीके से, बहुत ही एक मैं कहता हूँ बहुत जबरदस्त उन्होंने स्ट्रेटेजी यूज की अरविंद केजरीवाल और ममता बनर्जी, जिस तरह से राहुल गांधी को इस इस खासकर अभी आगे क्या होगा मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन अभी रेस से बाहर कर दिया बहुत ही, क्योंकि जब राहुल गांधी वर्सेस मोदी हो जाएगा तो वन साइडेड इलेक्शन है, ये सब मान के चल रहे हैं कि आपका कोई मैच नहीं है मोदी के सामने, राहुल गांधी कोई आ, कुछ कोई मैच नहीं है। और जिस तरह से आप भी कह रहे थे कि एक आदमी जो जिस तरह से वो नैरेटिव सेट कर रहे हैं, उसके बाद आपको एक काउंटर नैरेटिव के लिए जिस तरह से एक अपना बिल्डअप करने के लिए एक चेहरा देना ही पड़ेगा, और वो क्रेडिबल चेहरा चेहरा होना चाहिए। नीरज, बहुत जरूरी है क्रेडिबल चेहरा भी। और जैसे शेखर जी कह रहे थे कि खड़गे जी में ये है कि एक्सपीरियंस है, पचास साल का एक्सपीरियंस है, दोनों एडमिनिस्ट्रेशन का है, लोग लेजिस्लेशन का है, एमएलए रह चुके हैं, एमपी रह चुके हैं, मंत्री केंद्र में रह चुके हैं, सर स्टेट में रह चुके हैं, तो एक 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 एक्सपीरियंस है जो होनी चाहिए।
लेकिन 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 यहाँ पे यहाँ पे भी एक पेंच है। पेंच यही है कि क्या खड़गे जी एक रबड़ स्टैम्प पीएम बन के नहीं रह जाएंगे जो देश ने दस साल देखा प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की तरह?
देखिए उसके लिए मैं खड़गे जी को ही कोट करूंगा कि पहले नंबर तो आने दीजिए।
<laughs>
तो इसलिए वो रबर स्टैम्प वो तो वो तो अभी दूर की बात है, अभी दिल्ली दूर है। इसमें पर्शियन में कहते हैं दिल्ली हुनूज दूर अस्त, तो अभी दिल्ली दूर अस्त है, तो अभी दिल्ली को पास आने दीजिए तब ये ये मुद्दा उठेगा। लेकिन एज ऑफ नाउ जो आपने बात कही, शेखर जी बात कर रहे हैं कि एक फेस का होना बहुत जरूरी है, लाजमी है, ताकि वोटर के पास एक ऑप्शन रहे, एक चॉइस रहे कि किसको, अगर इनको नहीं तो ये, इनका एजेंडा क्या है और इनका एजेंडा क्या है, वो साफ होना चाहिए, जो अभी तक इंडिया अलायंस ने दिया नहीं, और अगर नहीं देंगे तो ये आप ये मान के चलिए कि एडवांटेज मोदी है।
जी, लेकिन शेखर जी मेरे ख्याल से बहुत सारे लोग हैं जो अभी भी मानते हैं, आप किसी भी आज राह चलते जो लोग पॉलिटिक्स को एक्चुअल में फॉलो नहीं करते, एक बार या तो किसी की बात सुन करके या किसी की बात कह करके, मतलब इन लोगों को मैं बोलता हूं हाशिए पे बैठे लोग, इन हाशिए पे बैठे लोगों में से भी जो आज की यंग जनरेशन है, कईयों के दिमाग में ये आ चुका है कि मोदी गवर्नमेंट ऑटोक्रेटिकली बिहेव करती है। ये केवल विपक्ष के लिए नहीं, सत्ता पक्ष के लिए भी एक गलत नैरेटिव कुछ वोटर्स के दिमाग में जा सकता है।
ये जा सकता है, लेकिन मोदी जी का जो जो है ना, उनका वो लाभार्थी को देख रहे हैं। उनकी कैंपेन में आप देखिए, उसमें 370 कुछ अब तक राम मंदिर ये सब हो चुका है। वो उतना ठीक है, उसका अपना एक हो सकता है, एक आ, क्या कहे ट्रैक्शन हो सकता है, लेकिन ज्यादातर मोदी जी का फोकस अभी जो विकसित भारत का जो कैंपेन शेष होने वाला है, बार बार वही फ्लैगशिप प्रोग्राम, उसके बेनिफिशियरीज, महिला जनधन योजना, जल जीवन मिशन, आपके पीएम आवास योजना, आयुष्मान भारत, जन औषधि, वो जितने पीएम के जो स्ट्रेस कर रहे हैं ना मोदी जी का, आप देखेंगे सादा लोगों के जुड़ा हुआ मुद्दा, जहां पर ये बातें जो हम कर रहे हैं ना, तानाशाही, ये वो सब ज्यादा उतना नहीं है, वो लाभार्थी पे फोकस कर रहे हैं। तो अभी भी, अभी भी मतलब विपक्ष को आप देखिए, किसी चुनाव को आपको डन डील नहीं कह सकते, क्योंकि चुनाव लंबा समय, पांच महीने में भी चीजें बदल सकती है, पांच महीने भी कर सकती है, लेकिन जिस इमेजिनेशन के साथ, जिस इमेजिनेशन के साथ मोदी जी इस कैंपेन को ले जाएंगे आगे, उसको मैच करना भी डिफिकल्ट होगा। मान लीजिए मैं, मैं, मेरा एक सोच है, अगर कांग्रेस तय कर ले नहीं हमारी पीएम कैंडिडेट प्रियंका है, कम वोट में एक डायरी कर ले भाई, चुनाव जो भी हो जाए, देखिए उसका अलग डायनेमिक्स होगा। देखिए अब आप जितने आर्ग्यूमेंट अभी तक रखेंगे प्रियंका सक्सेस नहीं सक्सेस वो, लेकिन एक प्रकार से अलग कैडर ये हो जाता है। देखिए पॉलिटिक्स में क्या है, कौन सा आइडिया कब पिकअप होगा, कब जो पकड़ेगा, उसका कभी आप कह नहीं सकते। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि विपक्ष में, खास करके कांग्रेस में, इतनी थिंकिंग हेड्स आ गए, इस तरह बोल्ड चीजें करने के लिए वो वाला चीज अभी नहीं है कांग्रेस में, क्योंकि अभी भी मैं कहता हूं एक बात, बड़ी बात बताऊं, ऐसे वोटर्स आ गए, नए नए वोटर जो आ रहे, उन्होंने कभी कांग्रेस शासन देखा ही नहीं है, वो भी नहीं, उनको कोई दिमाग में नहीं है जो जो कांग्रेस शासन की हम बात करते हैं, प्लस माइनस जो भी है, वो कभी देखे ही नहीं है।
जी।
मध्य प्रदेश में भी ऐसे वोटर्स थे, वो देखे नहीं है। अब क्या है कि कैंपेन में आउट ऑफ द बॉक्स भी होना है, थोड़ा बोल्ड भी होना है। अब क्योंकि बात हो रही है प्रियंका को यूपी से लड़ने की बात हो रही है कि आप प्रियंका जी को यूपी से लड़ना है, अभी यूपी के कांग्रेस कमेटी ने भी सुझाव दिया है कि राहुल जी को भी वहां, हाँ अभी वाराणसी से मोदी, और कल ममता ने भी इंडी में अलायंस में बोली है कि प्रियंका को लड़ना चाहिए मोदी के खिलाफ, वो अपने आप में एक ट्रैक्शन होगी।
वाराणसी से।
अब क्या है ऑपोजिशन के पास, मैं जैसे समझता हूं कोई टेस्टेड फॉर्मूला नहीं है, कुछ नए ट्राई करना है। अगर प्रियंका को पीएम कैंडिडेट डिक्लेयर कर दे, ठीक है, बीजेपी अपने फिर उतारेगी सारे मिसाइल्स, लेकिन महिला वोटर का लेकर भी है। आप लोग कहेंगे भाई यूपी में कुछ नहीं हुआ, तो मैंने कह रहा वो सक्सेस होगा। क्या है कि आपको बड़ा डेयरिंग चाहिए जो कांग्रेस को उत्साह कर देगा कैडर को। आज की तारीख में वही सबसे बड़ी चुनौती है। कहीं ना कहीं
औरंगजेब भाई, सर औरंगजेब भाई बताएँगे कि कितनी एक्सेप्टेंस है प्रियंका गांधी की विद इन कांग्रेस, क्योंकि देखिए कांग्रेस भी ऐसा नहीं कह सकते कि एक ब्लैंकेट जो अनाउंस कर देगी वो उसके सारे कार्यकर्ता वही बात मान लेंगे, या राहुल गांधी को अनाउंस कर देगी कि ये प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट है तो सबको वही मान्य होगा, या खड़गे जी को अनाउंस कर देंगे तो कार्यकर्ताओं को ऐसा लगेगा कि नहीं जी चलो यही हमारे प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट हैं। अभी तो पहले पार्टी के अंदर के अंतर्विरोध को देखना है, फिर उसके बाद जो अलायंस पार्टनर्स हैं उनके अंतर्विरोध को देखना है। ममता ने एक कह दिया, अरविंद केजरीवाल ने हाँ जी हाँ जी कर दिया, उसका मतलब ये नहीं है कि बाकी लोगों की जो आकांक्षाएँ तमन्नाएँ हैं वो मिट जाएँ। औरंगजेब भाई आपका क्या कहना है इस पे?
नहीं देखिए, जैसे शेखर जी बोले कि आउट ऑफ द बॉक्स आपको आइडिया लाना पड़ेगा, अदरवाइज आप वही घिसे पिटे अपने चलेंगे तो वो चलेगा नहीं। अगर आपने प्रियंका को किया, हो सकता है कि महिला वोटर्स आपका एकदम उसमें ट्रैक्शन बढ़े, लेकिन जैसे आपने कहा कि कितना उनका एक्सेप्टेंस है पार्टी में, इसमें कोई दो राय नहीं है कि राहुल गांधी से ज्यादा ही है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, राहुल गांधी का थोड़ा इंप्रूव हो गया है भारत जोड़ो यात्रा से, लेकिन प्रियंका का अभी भी आप देखोगे इन तीन राज्यों में या तेलंगाना चार राज्यों में डिमांड ज्यादा प्रियंका की ही आ रही थी एज कंपेयर टू राहुल। ये आप अलग बात है कि राहुल आपको कांग्रेस नेता आपको कोई कांग्रेसी बताएँगे नहीं कि ऐसा है, वो अभी भी क्योंकि उनके लिए राहुल गांधी उनके लिए सब, सब सर्वप्रिय है, बड़े हैं, तो वो कहेंगे कि राहुल गांधी, लेकिन डिमांड ज्यादा प्रियंका की ही आ रही है।
लेकिन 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 मम्मी की भी तो डिमांड है बेटे को सेट करने की, वो वो सबसे ज्यादा ऊपर रहेगी।
देखिए वो वो एक बहुत बड़ा इशू, बिल्कुल वो एक बहुत बड़ा इशू है। इसी कारण एक आपको अगर याद होगा, हमने एक NewsDrum में लिखा था कि ये रीशफल क्यों रुका है। वो इसलिए रुका है क्योंकि सोनिया गांधी और राहुल गांधी दोनों ये चाहते हैं कि प्रियंका गांधी अपना जनरल सेक्रेटरी का पद छोड़ के वह कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मेंबर जो है वो उसी बुनियाद पे पूरे देश में प्रचार करें, लेकिन ऑफिस बेयरर ना रहे, क्योंकि इससे उनका जो उन्होंने एक मॉरल हाई ग्राउंड लिया था 2019 में, वो पूरा डिफीट हो रहा है वो। इसलिए दोनों माँ बेटे ये चाहते हैं कि प्रियंका गांधी जनरल सेक्रेटरी के पद पे ना रहे। लेकिन जैसे शेखर ने कहा कि आउट ऑफ द बॉक्स, मैं उस बेसिस पे कह रहा हूं कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो एक्सेप्टेंस है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी
देखिए ये भी हुआ था कि जब राहुल गांधी नहीं बन रहे थे तो कई सुझाव आए थे कि आप प्रियंका गांधी को बनाओ, अगर <coughs> सॉरी अगर सोनिया गांधी नहीं मान रही है तो प्रियंका गांधी को बनाओ। तो एक एक ये है, देखिए कांग्रेस के अंदर खाते में ये है कि राहुल गांधी मैच नहीं है आ, मो, आ, मोदी जी के, लेकिन प्रियंका के का कोई ट्रैक्शन ला सकती है, ये भी वो रूल आउट नहीं कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि उनके बहुत उनका उनका जो प्रचार है उसमें काफी उनको ट्रैक्शन मिलता है, ये वो मानते हैं, स्वीकार करते हैं। तो ये ऐसा है कि
जी, अभी टेस्टेड टेस्टेड भी नहीं है प्रियंका गांधी की कैंडिडेचर जो है पीएम के सामने अभी टेस्टेड भी नहीं है।
हाँ देखिए उन्होंने कोई चुनाव नहीं लड़ा है अभी तक, ये बात सही है।
जी
राहुल गांधी ने फिर भी अमेठी में चुनाव लड़े हैं, 2004 से लड़े आ रहे हैं और अभी 2019 में अमेठी से हारे, वायनाड से जीते, तो वो उनके पास एक जो है प्रियंका गांधी का अभी हमने वो जो है चुनावी एक सक्सेस वो हमने अभी देखी नहीं है और टेस्ट भी नहीं हुआ है। ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है।
चलिए, उम्मीद करते हैं वो जो out of the box idea आए, किसी के दिमाग में आए, अब किसी कैंडिडेट के लिए आए, लेकिन out of the box idea की पूरी देश को उम्मीद रहेगी ताकि एक कॉन्टेस्ट देखने को मिले।
बिल्कुल।
साइडेड मैच में मजा, मजा नहीं आएगा। मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है यही है, जीते या हारे बाद में जो भी, लेकिन मैच देखने में जरूर मजा आए।
<laughs> बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। हाँ जी बिल्कुल।
बहुत बहुत शुक्रिया शेखर जी और औरंगजेब भाई इस इंटरेस्टिंग चर्चा में जुड़ने के लिए। हमारे दर्शकों का भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you. Thank you.